मीडिया के साथियों, मैं आप से कहना चाहती हूँ, बहुत हो गया है, मैं जानती हूँ आप पर कितना दबाद है, मैं जानती हूँ कि आपको लाइन भेजी जाती है, कि आज आपको ये कहना है, आज आपको ये लिखना है, लेकिन आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है अगर सरकार सवाल उठाने वाले को आठ सालों के लिए संसद से निकाल सकती है अगर कह सकती है कि तुम्हें चुनाव लड़ने की ही इजाज़त नहीं है तो बहुत गरबढ़ है बहुत गलत हो रहा है और ये लोग तंत्र के लिए ठीक नहीं है, ये इस देश के लिए ठीक नहीं है जब आप पत्रकार बने शुरू शुरू में जब आप काम के लिए आए तो आपके दिल में भी ये होगी बात कि देश के लिए मैं सचाई बोलूगा, सचाई बोलूगी आज आप बोल नहीं पा रहे हैं, हिम्मत करिए, खड़े हो जाईए आप लिए, और जैसे खड़गे जी ने कहा, कि तमाम पार्टियों ने आज अपनी आवाद उठाई है, उनका हम सब धन्यवाद देते हैं, और हम सब को एक होना पड़ेगा, इसलिए होना पड़ेगा, क्योंकि आज ये देश खत्रे में है, आज इस देश की सारी संपत्ती, एक आदमी को सौपी जा रही है, और उस आदमी को बचाने के लिए पूरी सर्थकार खड़ी हो जाते है, बहुत गलत हो रहा है, अगर आज, मेरे भाईयों और बहनों, आप इसको पहचान नहीं पाएंगे, तो इस देश को बहुत खत्रे में डाल देए, इसलिए यहां खड़े हुए, महात्मा गांधी जी की समाधी के कुछी गज़दूर खड़े हुए, मैं आपको याद दिलाती हूँ, कि कितनों ने इस देश के अजादी के लिए अपना खून बहाया है,